Hello everybody, welcome to Magnet Brains Hindi medium channel और मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी इंग्लिश एजुकेटर। और आज मैं स्टार्ट करने वाली हूं class 8 की UP Board की जो आपकी इंग्लिश बुक है, that is Rainbow Book, उसका chapter number 13 planets roll call. अब वैसे तो यहाँ पे चैप्टर लिखा है, लेकिन ये जो है एक चैप्टर नहीं, एक पोअम है, यानी कि एक कविता है। कविता के बारे में समझते हैं। Planets roll call. प्लैनेट्स का मतलब क्या होता है? प्लैनेट्स यानी कि ग्रह, वो ग्रह जो सूरज के इर्द गिर्द परिक्रमा लगाते हैं, चक्कर लगाते हैं हमारे सौर परिवार में, यानी कि सोलर सिस्टम में, उन्हें हम कहते हैं प्लैनेट्स। तो planets roll call का मतलब क्या होता है? जैसे क्लास में टीचर सारे बच्चों को रोल नंबर से बुलाती है ना, रोल नंबर 1 आओ सबके सामने अपना इंट्रोडक्शन दो, अपना परिचय दो पूरी क्लास के सामने, फिर रोल नंबर 2, रोल नंबर 3, 4, 5 ऐसे करके सारे बच्चों को बुलाती है और इंट्रोडक्शन कराती है, परिचय कराती है पूरी क्लास से। उसी तरीके से प्लैनेट्स का आज रोल कॉल होगा, यानी एक एक करके सारे प्लैनेट्स को, सारे ग्रहों को हम बुलाएंगे, हम उनके बारे में बताएंगे और उनके बारे में कुछ ना कुछ विशेषता बताएंगे कि उनकी क्या क्वालिटी है। और सारे ग्रहों, सारे प्लैनेट्स जो हैं हमारे सोलर सिस्टम यानी कि हमारे सौर परिवार के जो टोटल 8 ग्रह हैं उनके बारे में आज हम पढ़ेंगे। तो जो हमारा सोलर सिस्टम है यानी कि सौर परिवार, उसमें सूरज यानी सन को मिलाकर टोटल 8, सन तो एक स्टार है, सन को एक ग्रह कंसिडर नहीं करेंगे, सन इज अ स्टार। और उसके बाद टोटल कितने ग्रह हैं? 8 ग्रह। तो ये 8 ग्रह और सूरज को मिला के बनता है हमारा पूरा सोलर सिस्टम यानी कि सौर परिवार। तो आइए सारे प्लैनेट्स को रोल नंबर वाइज बुलाते हैं और उनके बारे में कुछ ना कुछ विशेषता जानते हैं। 8 planets around the sun, listen as I call each one. तो बताया जा रहा है कि टोटल 8 प्लैनेट यानी 8 ग्रह हैं जो सन यानी सूरज के इर्द गिर्द परिक्रमा लगाते हैं, चक्कर लगाते हैं। Listen as I call each one, सुनो, ध्यान से सुनो, जैसे जैसे मैं एक एक करके हर ग्रह, हर प्लैनेट को बुलाऊंगा और उनके बारे में आपको बताऊंगा। तो ये हमें कौन कह रहे हैं? ये हमें कवि, कवि कह रहे हैं जिन्होंने ये कविता लिखी है। Mercury, here number 1, closest planet to the sun. तो सबसे पहला प्लैनेट, सबसे पहला ग्रह कौन सा होता है? मर्क्यूरी, जिसको हिंदी में कहते हैं बुध ग्रह। तो ये सबसे नंबर 1 पे आता है। और इसकी क्या क्वालिटी है, इसकी क्या विशेषता है? इसकी ये विशेषता है कि ये सूरज के सबसे करीब, सबसे क्लोजेस्ट प्लैनेट है। यानी कि अगर ये आपका सन है तो यहाँ पर सबसे पहले आपका आएगा मर्क्यूरी यानी कि बुध ग्रह, उसके बाद सारे प्लैनेट। तो सबसे क्लोज, सबसे निकट, सबसे पास जो ग्रह है सूरज के वो है मर्क्यूरी यानी कि बुध ग्रह।
Venus here number two, shining bright just like new. अब उसके बाद जो दूसरा हमारा ग्रह प्लैनेट आता है वो है वीनस, यानी कि शुक्र ग्रह। ये जो है नंबर टू पे आता है, यानी कि मर्क्यूरी के बाद आएगा आपका यहाँ पर वीनस। और इसकी क्या क्वालिटी है? Shining bright just like a new. जैसे कोई न्यू चीज़, कोई नई चीज़ बहुत तेज़ शाइन करती है, चमकती है, इसकी क्वालिटी ये है कि ये वाला ग्रह हमेशा तेज़ ब्राइटली शाइन करता रहता है, यानी कि चमकता रहता है। Earth here number three, Earth is home to you and me. अब तीसरा ग्रह कौन सा आता है? अर्थ, नंबर थ्री पे। अर्थ को हम हिंदी में कहते हैं पृथ्वी। इसकी क्या क्वालिटी है? Earth is home to you and me. Earth यानी पृथ्वी ग्रह वो ग्रह है जो हमारा घर है, जो हमारा होम है, जैसे आपका और मेरा, जहाँ आप और हम रहते हैं, यानी कि हम किस प्लैनेट पर रहते हैं? अर्थ यानी पृथ्वी पर। तो ये हमारा घर है, यानी कि लाइफ है, यहाँ पर लोग, जिंदा लोग यहाँ पर रहते हैं, एनिमल्स, प्लांट्स सब यहाँ पर रहते हैं। Mars here number four, red and ready to explore. अब नंबर फोर, चौथा नंबर का जो आपका ग्रह यानी प्लैनेट है वो है मार्स, जिसको हिंदी में हम कहते हैं मंगल ग्रह। इसकी क्या क्वालिटी है? ये कौन से कलर का होता है? रेड कलर का। तो जो मार्स प्लैनेट जब भी आप देखेंगे या उसकी फोटो देखेंगे या टेलीस्कोप से आपको देखने का अगर मौका मिले तो आपको रेड कलर का प्लैनेट दिखेगा, क्योंकि इस पर लाल मिट्टी होती है। And ready to explore, explore का मतलब खोजना, यानी ये एक ऐसा ग्रह है जिस पर हमेशा हम लोग खोजबीन करते रहते हैं। वैज्ञानिक हमेशा अपने जो साइंटिस्ट होते हैं हमेशा अपने कुछ ना कुछ यहाँ पे सैटेलाइट वगैरह को भेजते रहते हैं ताकि यहाँ पर कुछ ना कुछ हमें खोजबीन करें और कुछ ना कुछ हमें यहाँ से नॉलेज मिले, ज्ञान मिले, कुछ पता चले हमें इस ग्रह के बारे में। तो यह एक ऐसा प्लैनेट है जहाँ पर हमेशा खोजबीन होती रहती है। Jupiter here number five, largest planet, that's no jive. अब उसके बाद नंबर पाँच पे, नंबर फाइव पे कौन सा ग्रह है? जुपिटर। इसको हम कहते हैं बृहस्पति ग्रह, ठीक है। और इसकी क्वालिटी क्या है कि ये आठों प्लैनेट्स में से, आठों ग्रहों में से सबसे लार्जेस्ट यानी सबसे बड़ा ग्रह जुपिटर है, यानी कि बृहस्पति है। दैट्स नो जाइव, जाइव का यानी, जाइव का मतलब यानी मजाक, और ये कोई मजाक की बात नहीं है कि जुपिटर आठों ग्रहों में से सबसे बड़ा ग्रह है, ये सच बात है, ये फैक्ट है, ये तथ्य है। Okay, Saturn here number six, with rings of dust and ice that mix. अब उसके बाद नंबर छः पर कौन सा ग्रह आता है? सैटर्न, यानी कि इसको हिंदी में हम कहते हैं शनि ग्रह। अब इसकी क्वालिटी क्या है कि मानो जैसे ये आपका प्लैनेट हो गया सैटर्न, तो इसके आसपास, इसके अराउंड क्या होते हैं, ऐसे रिंग्स होते हैं, यानी हिंदी में बोले तो छल्ले। तो सैटर्न यानी जो शनि ग्रह है उसके आसपास रिंग्स होते हैं, यानी छल्ले होते हैं। किससे भरे हुए? डस्ट एंड आइस, यानी धूल और बर्फ से भरे हुए जो छल्ले होते हैं वो सैटर्न ग्रह के आसपास होते हैं, यानी कि शनि ग्रह के आसपास। Uranus here number 7, a planet tilted high in heaven. Tilted का मतलब क्या होता है? किसी तरफ झुका हुआ या थोड़ा सा मुड़ा हुआ। और हेवन का मतलब क्या होता है? स्वर्ग। स्वर्ग, एवरीबडी नो स्वर्ग। तो यूरेनस जो है आपका कौन से नंबर का प्लैनेट है, कौन से नंबर का ग्रह है? नंबर 7, और इसको हम हिंदी में कहते हैं अरुण ग्रह, ठीक है। तो इसकी क्वालिटी क्या है, जब भी आप यूरेनस को देखोगे तो आपको ऐसा लगेगा कि अरुण ग्रह जो यूरेनस है वो स्वर्ग की तरफ थोड़ा झुका हुआ है या मुड़ा हुआ है। यानी अगर सौर परिवार पूरा सोलर सिस्टम ऐसा है तो यूरेनस थोड़ा ऊपर की तरफ है, तो ऐसा लगता है कि स्वर्ग की तरफ थोड़ा सा झुका हुआ है ये planet. Neptune here number 8 with one dark spot whose size is great. अब सबसे आखिरी पर जो 8वें नंबर का ग्रह है वो नेपट्यून है, जिसे हिंदी में हम कहते हैं वरुण ग्रह। ओके, इसके, इसकी क्वालिटी क्या है कि इसके ऊपर, इस ग्रह के ऊपर एक बड़ा सा काले रंग का स्पॉट है, यानी कि दाग है, धप्पा है। और ये जो धप्पे की, ये जो दाग का जो साइज है वो बहुत ग्रेट है, यानी कि बहुत बड़ा है। यानी वरुण ग्रह के ऊपर एक बड़ा सा काला धप्पा है और इस धप्पे की भी साइज बहुत ग्रेट है, यानी बहुत बड़ी है। So with this we come to the end of this session. I hope सारे आपको, अ, ग्रहों के बारे में पता चल गया होगा। आज हमने सारे ग्रह, सारे आठों प्लैनेट्स के बारे में पढ़ा और इनके बारे में कुछ ना कुछ हमने विशेषता पढ़ी। इस वीडियो के बाद मैं आपको अलग से एक वीडियो में क्वेश्चन एंड आंसर्स दूंगी एंड एक और वीडियो में, अलग से वीडियो में इसी पोएम की, इसी कविता की बुक की एक्सरसाइजेस हम करेंगे। सो, देखना ना भूलिएगा and do not forget to like, subscribe and share our YouTube channel. तब तक के लिए bye bye and take care.